अरे ये श्रीधर के फ्लैट के सामने लोग क्यों खड़े हैं? अरे श्रीधर क्या हो गया?
अरे गोपाल बाबू कहाँ रह गए थे? घर पे चोर घुसा है।
ओए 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 ओए।
ये तो बहुत बुरा हुआ।
वो तो कबर्ड में लॉकर था, तोड़ नहीं पाए, इसीलिए चोर आपके घर में घुस गए।
नमस्कार, मेरा नाम Dinesh Anand है और आप देख रहे हैं biography बाय Anand. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Godrej समूह के संस्थापक आर्देशीर Godrej और Godrej समूह में हुए बंटवारे की। Godrej नाम से हर भारतीय वाकिफ है। शायद ही कोई ऐसा घर हो जहां आज भी Godrej के ताले या फिर अलमारी न मिले। ऐसा होना भी लाजमी है क्योंकि 125 सालों से कंपनी लोगों को अपनी सेवाएं दे रही हैं। मगर क्या आप जानते हैं कि इतने लंबे अरसे से लोगों के भरोसे पर खरी उतरने वाली इस कंपनी की शुरुआत कैसे हुई? Godrej के संस्थापक आर्देशीर Godrej लॉ स्कूल से पास होकर निकले और अठारह सौ चौरानवे में उन्हें बॉम्बे सॉलिसिटर की एक फर्म ने एक केस लड़ने के लिए जंजीबार भेजा। ईस्ट अफ्रीका में वकालत कर रहे आर्देशीर को जल्द ही समझ में आ गया कि वकालत उनके बस का नहीं है। ऐसे में Godrej ने वकालत को अलविदा कहा और भारत वापस लौट आए। आर्देशीर Godrej भारत तो आ गए, मगर उन दिनों उनके पास कोई काम नहीं था। शुरुआत में उन्होंने एक केमिस्ट शॉप में असिस्टेंट की नौकरी की और इस बीच उन्होंने सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट बनाने की सोची। इस काम को करने के लिए आर्देशीर ने पारसी समाज के प्रतिष्ठित व्यक्ति मेहरबान जी मुचेरजी कामा से तीन हजार रुपये उधार लिए, लेकिन उनका यह बिजनेस नहीं चल सका। Godrej का पहला बिजनेस फेल होने का कारण था उनका देश प्रेम, या यूं कहें कि देश के लिए उन्होंने खुद के मुनाफे को भी ठुकरा दिया। दरअसल आर्देशीर को एक ब्रिटिश कंपनी के लिए सर्जरी के औजार बनाने थे, मगर सेल्स की जिम्मेदारी ब्रिटिश कंपनी खुद अपने हाथों में लेना चाहती थी। Godrej और ब्रिटिश कंपनी के बीच यह मामला उलझ गया कि आखिर इन औजारों पर नाम किस देश का लगेगा। Godrej चाहते थे कि उनके बनाए औजारों पर मेड इन इंडिया लिखा जाए, मगर अंग्रेज इस बात के लिए तैयार नहीं थे। ऐसे में आर्देशीर ने इस बिजनेस को ही बंद कर दिया। आर्देशीर Godrej का यह बिजनेस भले ही ठप हो गया, मगर उन्होंने हार नहीं मानी। वो हमेशा से कुछ अलग और बेहतर करने की सोच रखते थे और एक दिन अखबार की एक खबर ने उन्हें यह मौका भी दे दिया। बंबई के अखबार में छपी यह खबर बंबई में चोरी की घटनाओं से जुड़ी थी, जिसमें बंबई के पुलिस कमिश्नर ने लोगों को अपने घर और दफ्तर की सुरक्षा के प्रति सतर्क रहने की अपील की थी।
बस इसी एक खबर से आर्दशीर के दिमाग में ताले बनाने का आइडिया आया। ऐसा भी नहीं कि उस वक्त लोगों के घरों में ताले नहीं थे, मगर Godrej ने ऐसे लॉक्स बनाए जो पहले की तुलना में ज्यादा सुरक्षित थे। साथ ही किसी भी चाबी से तालों को खोलना भी संभव नहीं था। यह वो दौर था जब तालों को लेकर कोई कंपनी गारंटी नहीं देती थी, लेकिन आर्दशीर Godrej ने अपने तालों पर गारंटी देनी शुरू की और काम चल पड़ा। अठारह में Godrej ने एक बार फिर मेहरबान जी मुचेरजी कामा से कर्ज लेकर बॉम्बे गैस वर्क्स के बगल में 215 वर्ग फुट की एक छोटी सी जगह ली और शेड के नीचे बैठकर ताले चाबी बनाने का काम शुरू कर दिया। आने वाले कुछ ही वक्त में आर्देशीर का कारोबार चल पड़ा और यहीं से Godrej कंपनी की शुरुआत हुई। बढ़ते व्यापार से उत्साहित Godrej ने लोगों के जेवरात और पैसे रखने के लिए मजबूत लॉकर और अलमारियां बनाने का काम भी शुरू किया ताकि Godrej के लॉकरों में लोग अपनी कीमती चीजें महफूज रख सकें। मजबूती को ध्यान में रखकर Godrej ने ऐसी अलमारियां बनानी भी शुरू की जिसका मकसद लोहे की चादरों को बिना काटे अलमारी को तैयार करना था। Godrej की क्वालिटी की चर्चा अब लोगों के जुबान पे थी। ऐसे में तालों की तरह ही अलमारियां भी लोगों की पहली पसंद बन गई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक साल 1911 में दिल्ली दरबार के वक्त जब किंग जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी भारत आए तो उन्होंने भी अपने कीमती सामानों को रखने के लिए Godrej लॉकर का ही इस्तेमाल किया था। ताले और अलमारियों की सफलता के बाद Godrej ने साबुन बनाकर एक नया प्रयोग किया। यह पहला वनस्पति तेल वाला साबुन था और इससे पहले जानवरों के वसा से साबुन तैयार किया जाता था। उस दौर में रविंद्रनाथ टैगोर तक ने उनके साबुन का प्रचार किया। साथ ही देश की आज़ादी भी Godrej के लिए व्यापार के नए अवसर लेकर आया। आज़ाद भारत में हुए पहले लोकसभा चुनाव के लिए Godrej को 17 लाख बैलेट बॉक्स बनाने का काम भी मिला और Godrej का काम ही उसकी पहचान बन गई। उन्नीस सौ बावन में स्वतंत्रता दिवस के दिन Godrej ग्रुप ने सिंथॉल साबुन को लॉन्च किया। इसके अलावा साल उन्नीस में कंपनी रेफ्रिजरेटर बनाने वाली पहली भारतीय कंपनी भी बनी। 1974 में liquid hair colour products launch करने वाली Godrej ने उन्नीस सौ चौरानवे में गुड नाइट ब्रांड बनाने वाली कंपनी ट्रांसलेक्टा को खरीदा और 2008 में चंद्रयान एक के लिए लॉन्च व्हीकल और लूनर ऑर्बिटर भी बनाए। आज Godrej समूह का व्यापार भारत समेत दुनिया भर के करीब 50 से अधिक देशों में फैला है, जहां गुणवत्ता का दूसरा नाम ही Godrej है। अब बातें ग्रुप में हुए बंटवारे की।
127 साल पुराने Godrej परिवार में संपत्तियों के विभाजन को लेकर सहमति बन गई है और Godrej ग्रुप ने स्टॉक एक्सचेंज को इस बात की जानकारी भी दे दी है। भारतीय शेयर बाजार में Godrej समूह की पांच लिस्टेड कंपनियां हैं, जिनमें Godrej industries, Godrej consumer products, Godrej properties, Godrej Agrovet और एस्टेक लाइफ साइंसेज शामिल हैं। Godrej कंज्यूमर प्रोडक्ट्स इन सूचीबद्ध कंपनियों में सबसे बड़ी है, जिसका बाजार पूंजीकरण इस साल 30 अप्रैल तक एक दशमलव दो छह लाख करोड़ रुपए है। वहीं इन सभी कंपनियों का ज्वाइंट मार्केट कैप 2 लाख करोड़ से भी ज्यादा है। Godrej ग्रुप की ओर से जारी किए गए बयान के मुताबिक समूह का बंटवारा संस्थापक परिवार की दो शाखाओं के बीच किया गया है। एक पक्ष बेरासी वर्षीय आदि Godrej और उनके तिहत्तर वर्षीय भाई नादिर का है। वहीं दूसरे पक्ष में पचहत्तर वर्षीय जमशेद Godrej और स्मिता Godrej हैं। समझौते के अनुसार जमशेद Godrej Godrej एंटरप्राइजेस समूह के चेयरपर्सन और मैनेजिंग डायरेक्टर होंगे। वहीं उनकी बहन स्मिता की बेटी नीरिका होलकर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर होंगी। Godrej एंटरप्राइजेस समूह में Godrej एंड बॉयस और उनकी सहयोगी कंपनियां शामिल हैं। इस ग्रुप का कारोबार एरोस्पेस और एविएशन से लेकर रक्षा, फर्नीचर और आईटी सॉफ्टवेयर तक फैला है। इस कारोबार को नियंत्रित करने वाले पक्ष को लैंड बैंक भी मिलेगा और इस लैंड बैंक में मुंबई में करीब 3400 एकड़ की जमीन भी शामिल है। वहीं नादिर Godrej Godrej इंडस्ट्रीज ग्रुप के चेयरपर्सन होंगे और इस पर आदि, नादिर और उनके परिवार के सदस्यों का नियंत्रण होगा। Godrej इंडस्ट्रीज समूह में Godrej industries, Godrej consumer products, Godrej properties, Godrej Agrovet और एस्टेक लाइफ साइंसेज शामिल हैं। बयान में कहा गया है कि आदि के बेटे 42 वर्षीय पीरोजशाह Godrej Godrej इंडस्ट्रीज समूह के एग्जीक्यूटिव वाइस चेयरपर्सन होंगे और अगस्त 2026 में चेयरपर्सन के तौर पर नादिर की जगह लेंगे। तो यह थी कहानी अर्देशीर Godrej और Godrej समूह में हुए बंटवारे की। Biography सीरीज में हमारे साथ जुड़े रहने के लिए मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे ऐसे ही वीडियोस के साथ अपडेट रहने के लिए आपको आपके सामने दिख रहे बेल आइकन को दबाना न भूलें। इस वीडियो से संबंधित अगर आपके पास कोई सुझाव हो तो आप उसे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अपने अगले वीडियो में एक नई कहानी के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।